Welcome to my channel, I am Neel Kamal और आप देख रहे हैं मेरे चैनल का Educational सेगमेंट। आज हम जिस चैप्टर को पढ़ेंगे वो हमने कल स्टार्ट कर लिया था, second chapter of class 7 history, the kings and the kingdoms. तो हमने एक सब टॉपिक कंप्लीट कर लिया था और आज हम दूसरा सब टॉपिक स्टार्ट करेंगे जो है warfare फॉर वेल्थ, यानी कि धन प्राप्ति के लिए लड़ाइयों को अंजाम देना, यानी कि धन इकट्ठा करने के लिए किसी जगह पे, किसी स्थान पे आक्रमण करना, हमला करना और उस जगह से लूटपाट करके धन इकट्ठा करना, धन के लिए लड़ाइयों को लड़ना। तो धन के लिए लड़ाइयों को लड़के कैसे धन मिलेगा? क्या लड़ाइयाँ करने से धन मिलेगा, या कि जहाँ हम लड़ाई करेंगे, जहाँ पे हम युद्ध करेंगे और वहाँ जीतेंगे तो वहाँ से धन की प्राप्ति हमें होगी? तो आखिर कैसे ये प्राप्ति होगी ये पहले हम देखेंगे। पर उसके पहले ये देखिए कि मैंने यहाँ पे लिखा है कि from Kannauj to Delhi, और जब मैं Kannauj का नाम लूँगी तो मैं आपको फर्स्ट चैप्टर का रेफरेंस दूंगी, जब मैंने आपको बताया था कि Kannauj इतना इम्पॉर्टेंट था कि ग्योमे डी लिल के बनाए हुए मैप में भी उसका नाम था Kannauj, इतना इम्पॉर्टेंट जगह था। और समय के साथ साथ जैसा कि मैंने बताया था कि जगह का इम्पोर्टेंस बदलता जाता है, तो किसी समय में Kannauj इम्पॉर्टेंट था और बाद के समय में अब जब हम आगे चलेंगे तो हम देखेंगे कि किस तरह से Ajmer, जो कि एक्चुअली उसका नाम कुछ और है, उसका एक्चुअल नाम Ajay Meru है, वो हम डिस्कस करेंगे बाद में। और Ajmer के बाद फिर Delhi किस तरह से इम्पॉर्टेंट हुआ और आने वाले समय में आगरा इम्पॉर्टेंट होगा, वो जब हम वहाँ पे पहुँचेंगे तब डिस्कस करेंगे। पर इस समय मैं ये बता दूं कि किस तरह पहले Kannauj इम्पॉर्टेंट था और क्यों Kannauj इम्पॉर्टेंट था, पहले ये जानें। पहले तो हम लोगों ने देखा, मैप पे भी आप देख सकते हैं कि अलग-अलग एरिया में अलग-अलग डायनेस्टीज़ रूल कर रही थी। काफ़ी डायनेस्टीज़ थी जो इस समय रूल कर रही थी। बंगाल के एरिया में आप देखेंगे तो पाल डायनेस्टी थी, फिर गुर्जरा प्रतिहार थी, फिर राष्ट्रकूट थी, और ऐसे बहुत सारे अलग-अलग डायनेस्टीज़ रूल कर रहे थे। पर वो लोग कुछ खास जगहों को कैप्चर करने के लिए, कुछ खास जगहों पे अपना अधिकार प्राप्त करने के लिए लड़ाइयाँ लड़ते थे और उनमें से एक था Kannauj. Kannauj इतना इम्पॉर्टेंट था कि इसकी वजह से तीन पार्टीज़ जो हैं, तीन डायनेस्टीज़ जो हैं, वो लगातार लंबे संघर्ष में लगी रहती थी। क्योंकि इसमें तीन डायनेस्टीज शामिल थी, इसीलिए कई बार हिस्टोरियंस इसे Tripartite struggle के नाम से जानते हैं। तो कौन-कौन से डायनेस्टीज इसमें शामिल थे हम वो देख लेते हैं। Tripartite struggle में तीन डायनेस्टीज शामिल थी। पहली बंगाल की पाल, पाल डायनेस्टी, राष्ट्रकूट डायनेस्टी और गुर्जरा प्रतिहार डायनेस्टी। तो इस तरह से हम देखते हैं कि पाल डायनेस्टी, राष्ट्रकूट डायनेस्टी और गुर्जरा प्रतिहार डायनेस्टी जो थी वो इस Tripartite struggle में लंबे समय से शामिल थी। और किस लिए? क्योंकि Kannauj जो कि बहुत ही प्राइज्ड एरिया था, Kannauj जो कि बहुत ही प्राइज्ड एरिया था, उसको ये लोग अपने कब्जे में करना चाहते थे। और जैसा कि हमेशा से होता है, हमने पहले भी पढ़ा है कि जब ये राजा किसी जगह को जीतते थे तो उस जगह पे वो बड़े-बड़े मंदिरों का निर्माण करवाते थे कि राजा अपने पावर को शो करने के लिए टेम्पल्स, बड़े-बड़े टेम्पल्स को बनवाते थे। और यही वजह थी कि जब वो किसी दूसरे राजा के ऊपर हमला करते थे, जब वो किसी दूसरे राजा के ऊपर आक्रमण करते थे, तो उनका टारगेट टेम्पल होता था, क्योंकि टेम्पल से जो भी पैसे उन्हें मिलते थे उसको वो एज अ रिसोर्स इस्तेमाल करते थे और अगली लड़ाइयों को लड़ने में वो रिसोर्स का काम करते थे। जैसे कि मैंने कल की क्लास में भी बताया था कि जो टैक्सेस इकट्ठा किया जाता था, जो रिसोर्सेज होते थे, उनको खर्च कहाँ किया जाता था, तो उनमें से एक था, आपको ध्यान होगा कि लड़ाइयों को लड़ने में उन रिसोर्सेज को खर्च किया जाता था। और ऐसा ही एक और एग्जाम्पल हम देखेंगे आगे चल के। ये तो हुई कि अपने देश में, अपने भारतवर्ष में एक राजा दूसरे राजा से लड़ रहा है और एक दूसरे के राज्य के ऊपर अधिकार करने की कोशिश कर रहा है, यहाँ तक तो सब कुछ ठीक था। लेकिन बात वहाँ जाके बिगड़ी जब अंदर की लड़ाई में किसी बाहर वाले ने इंटरफेरेंस किया, और इस इंटरफेरेंस का क्या अंजाम हुआ वो हम आज तक भुगत रहे हैं। आइए देखते हैं इस इंटरफेरेंस का क्या कॉन्सिक्वेंसेस हुआ। तो Kannauj के लिए तो हम लोगों ने देख लिया कि ठीक है, तीन डायनेस्टीज़ किस तरह से आपस में लड़ती थी और कोई भी राजा जब किसी दूसरे राजा के एरिया को जीतता था तो वहाँ से लूटपाट की जाती थी। ठीक है, ये सामान्य सी बात थी, किसी तरह का विध्वंस नहीं किया जाता था, किसी तरह के मंदिरों को तोड़ा नहीं जाता था। लेकिन एक दूसरा एग्जाम्पल हम देखते हैं। मैंने हेडिंग लिखी है कि from Kannauj to Delhi, from Kannauj to Delhi बहुत कुछ कहता है, एक पूरी कहानी है ये जो मैं आपको बताऊंगी, पर पहले थोड़ा इस कॉन्सेप्ट को समझ लें कि Kannauj में तो ये हो गया, ठीक है, यहाँ यहाँ के राजाओं ने इतने लंबे संघर्ष में हिस्सा लिया, और Delhi में क्या हो रहा था उस वक्त कि यहाँ पे महमूद Ghazni, महमूद Ghazni जो कि अफ़गानिस्तान का शासक था, उसने 997 से लेके 1030 एडी तक शासन किया। ठीक है, वहाँ तक तो ठीक थी बात, कोई दिक्कत की बात नहीं थी। उसने उसने सेंट्रल एशिया पे, ईरान पे कब्जा किया, यहाँ तक ठीक थी। लेकिन जब वो नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर पे आया, north western part of the subcontinent, यानी कि इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट पे जब उसने अधिकार किया और जब अपनी एंट्री इंडिया में की, तो उसने जो तबाही मचाई, जो तबाही मचाई, उसका उल्लेख हमारी पुस्तकों में कम है, पर थोड़ा बहुत तो हम डिस्कस कर सकते हैं। आप देखेंगे, सुना होगा आप लोगों ने कि तकरीबन सत्रह बार उसने सोमनाथ पे, गुजरात के सोमनाथ मंदिर पे आक्रमण किया और मंदिर को तहस नहस कर दिया, तोड़ा, बहुत ज़्यादा तबाही मचाई और वहाँ से इतनी धन, इतनी संपत्ति लूट के ले गया कि वहाँ जाके उसने Ghazni में अपना जो कैपिटल बनाया वो इतना ज़्यादा स्प्लेंडेड, इतना ज़्यादा भव्य, Ghazni में उसने अपने कैपिटल को इतना भव्य जो बनाया, यहाँ के लूटे हुए पैसों से ले जाकर उसने वहाँ पे अपने कैपिटल को भव्य बनाया था। एक बार दो बार नहीं बल्कि सत्रह बार आक्रमण किया। यहाँ के राजा जब इस तरह का आक्रमण करते थे दूसरे देश के राजा पे तो वे मंदिर को विध्वंस नहीं करते थे। पैसे भले ही वो लेते थे लेकिन उन्होंने कभी मंदिरों को तोड़ा नहीं, बल्कि उन्होंने मंदिरों का निर्माण करवाया। हमें ऐसे एग्जाम्पल्स मिलेंगे जब मैं चोला डायनेस्टी पे आऊँगी तो आप देखेंगे कि वो जहाँ कहीं भी जिस जगह को भी जीतते थे वहाँ पे एक मंदिर का निर्माण करते थे। उस चोला डायनेस्टी को कितना कम स्थान दिया गया है हमारी बुक में, और Prithviraj Chauhan का तो नामो निशान नहीं है, पर मैं आपको ज़रूर उसकी असली कहानी बताऊंगी। ठीक है, हमारे सिलेबस में Prithviraj Chauhan की पूरी कहानी नहीं है, लेकिन उसको कहानी की तरह सुनने में कोई हर्ज भी नहीं है। आपको अपने इतिहास को जानने का हक है। तो ये टॉपिक हमारा यहीं पे ख़त्म होता है। अब जो इसका नेक्स्ट सेगमेंट है वो मैं अपने नेक्स्ट क्लास में आपको पढ़ाऊँगी। और यदि आपको समझ में आया और पसंद आया मेरा पढ़ाने का तरीका तो ज़रूर से आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। Thank you so much.